Hello everyone, very good morning और कैसे हो आप सब? I hope अच्छे हो गए, बढ़िया हो गए। तो जी मेरे चैनल में आप लोगों का स्वागत है और मैं हूँ निशा। आज है दिन फ्राइडे मॉर्निंग है और बच्चों को जाना है स्कूल, दोनों को रोज़ाना की तरह। तो जी आज के ब्लॉग की स्टार्टिंग सुबह सात बजे से हो रही है और मेरी जो मॉर्निंग में उठने की टाइमिंग है वही चार बजे थी। तो उठ के अपना जो रेगुलर का मेरा जो काम होता है वो मैंने कर लिया है, पूजा पाठ, पार्क जाना, अपना मॉर्निंग वॉक वगैरह सब कुछ हो गया है। और अब मैं साढ़े छः बज रहे थे तो आई हूँ, पार्क से आई हूँ। उसके बाद मैं लगी हूँ बच्चों के लिए टिफ़िन रेडी करने में। अच्छा, ये बच्चों के जो टिफ़िन रेडी करने वाली जो ये प्रॉब्लम है ना, ये बहुत आ, मतलब बहुत बड़ी प्रॉब्लम है। इसको मैं क्या ही प्रॉब्लम बोलूँ, मतलब हर लेडीज़ के लिए सबसे ज़्यादा टेंशन यही रहती है कि रात को क्या बनेगा, दिन में क्या बनेगा, सुबह क्या बनेगा। और बाकी कामों की तो कोई टेंशन नहीं होती कि धो कपड़े धोने हैं, सफाई करनी है, बर्तन मांजने हैं, ये सारे काम तो मतलब अपने टाइम टू टाइम होते हैं। बट ये जो बच्चों को स्कूल भेजना है और क्या बनाना है, ये सबसे बड़ी प्रॉब्लम है। तो बस आज कार्तिक को जाना है पिकनिक स्कूल की तरफ से, तो उसके लिए ही बना रही थी मैक्रोनी। उसने रात को बोला था, वैसे तो पिकनिक पे मिलेगा उसको सब कुछ वहाँ स्कूल से, बट ये चटोरा ज़्यादा है थोड़ा सा, तो क्या कहते हैं, ये ना पैक करवा के ले जा रहा है बच्चों के लिए, अपने फ्रेंड्स के लिए मैक्रोनी बनवा के। तो यहाँ पे मैंने मैक्रोनी के लिए मतलब प्याज भून दी है और टमाटर डालूँगी अभी। पहले प्याज अच्छे से ब्राउनिश कर लेनी है और उसके बाद टमाटर डालूँगी और एक चमचा फ्रेश मलाई डालूँगी मैं इसमें, और फिर एक मैगी मसाला और जो मेरे नॉर्मल मसाले हैं वो सारे ऐड करके तो बढ़िया सी स्पाइसी सी मैक्रोनी बनेगी। और इधर ना बच्चों के लिए मैंने चाय भी रख दी है, क्योंकि दोनों के दोनों चाय नाश्ता करके जाएंगे। और गर्मी का टाइम है तो कार्तिक ना मेरे को बोल रहा था कि मतलब पीने के लिए ना को वो बना दो आम रस, जैसे आम पन्ना होता है ना वैसे ही आम रस होता है। तो कच्चे आमों का बनता है, उसको कच्चे आम को छील के काट लो और मिक्सी में पीस लो और उसके अंदर चीनी और काला नमक, हल्का सा आ, काली मिर्च और आप आप डालना चाहें तो सूखा पिसा हुआ वो जो जीरा होता है, जीरे को भून के रख लो और उसको जब हम दही में डालते हैं ना, भुना हुआ जीरा ऊपर से ऐड कर सकते हैं। तो पीसना है सबसे पहले उसको, फिर छानना है। तो यहाँ पे मैक्रोनी का मसाला जो भी था पूरा बन चुका है। उसके बाद मैंने मैक्रोनी डाल दी है और इसके अंदर मैं अब नमक डाल के, इसमें पानी डाल के सिर्फ दो सीटी लगानी है। और दो सीटी लगने के बाद इतनी बढ़िया मैक्रोनी बनती है, मतलब झटपट वाली है, इतनी जल्दी। एक तो टाइम की सेविंग हो जाती है इस मैक्रोनी को बनाने में और इतनी जल्दी काम होता है ना, बस पता ही नहीं चलता कि बस बच्चे, अगर कभी भी किसी के बच्चे भूखे हो ना तो आप ये वाला सिस्टम ट्राई कर लो। तो जी अभी देख सकते हैं आप लोग मेरी किचन का क्या हाल हो रहा है, क्योंकि जब एक साथ इतनी चीज़ें बनती है ना, मतलब उसको वो भी लग रही थी ये बन गया है हमारा, देखो आमरस।
तो जी आम रस की रेसिपी भी बहुत सिंपल सी है और मेरी ना मिक्सी ख़राब हो रही थी तो कार्तिक अपनी ताई के यहाँ इसको पीस के लेकर आया था। और बस अब इसको जब ये पीस जाता है ना, हमने दो आमी ले ली थी और दो आमी को छील लिया था, उसमें ये जो नमक, काला नमक डाल दिया था, थोड़ा सा सफ़ेद नमक जो हम यूज़ करते हैं वो डाल दिया था और चीनी, पानी ये सब चीज़ें ऐड करके और इसके बाद हम, हमें इसको पीसने के बाद छान लेना है। और अच्छा ये ठंडा होता है ना तभी अच्छा लगता है और नॉर्मल पानी में बिल्कुल अच्छा नहीं लगता। तो बस बिल्कुल चिल्ड चिल्ड से पानी में इसको पीस लिया था और छान लिया था और इसकी बोतल में इसको मैंने पैक करके दे दिया था। तो जी अभी ना ये मैक्रोनी भी हमारी बन गई है और मैक्रोनी को भी मैं ना कूलर के आगे ठंडा करूँगी क्योंकि गर्मी का टाइम है। देखो, गर्म चीज़ों को अगर टिफ़िन में हम पैक कर देते हैं ना तो बहुत ख़राब होने का डर रहता है। अच्छा यहाँ मैक्रोनी ना लहसुन प्याज वाली थी तो हस्बैंड जी के लिए मैं बना रही हूँ, यहाँ पे मक्खन ब्रेड सेक रही हूँ, उनको नाश्ते में मक्खन ब्रेड दूँगी और बहुत अच्छी लगती है मेरे को तो मक्खन ब्रेड। और यहाँ पे हम दोनों की पति पत्नी की चाय छन गई है और हम दोनों भी पहले चाय पियेंगे। अच्छा सुबह चार बजे से उठने के बाद ना बस मेरा तो मन ये करता है मॉर्निंग वॉक से आने के बाद कि मैं सबसे पहले चाय ले लूँ, उसके बाद कुछ काम करूँ। बट चाय लेने में भी पूरा एक एक डेढ़ घंटा मेरे को लग जाता है क्योंकि दोनों बच्चों के टिफ़िन पैक करने होते हैं, हस्बैंड जी को भी नाश्ता देना होता है। इधर मैं जो जैसे किचन में अभी मेरे बर्तन जो भी खाली होंगे ना, मैं इनको भी अभी साथ के साथ साफ़ कर दूँगी क्योंकि मैं नहीं चाहती कि मैं जब चाय पीऊँ तो मेरे को ये रहे मैं उठ कर आऊँ कि अभी किचन में इतने ढेर बर्तन हो रहे हैं। अच्छा यहाँ पे ना मैक्रोनी कुकर ना मैं खाली कर रही थी, मैं डुग्गू के भी टिफ़िन में पैक कर रही थी। तो ये ना मेरा मक्खन का डिब्बा है और इसमें ना थोड़ा सा मक्खन लगा हुआ था, तो मैंने सोचा इस मक्खन को कैसे निकालूँ, तो मैंने ना ये गरम गरम मैक्रोनी ही इसके अंदर डाल दी और सारा जो मक्खन था वो मेल्ट हो गया था। और इस तरह से क्या होता है ना, जैसे हम चीज़ें हमारी वेस्ट हो रही होती हैं तो हम उसको यूज़ में ले आते हैं। कोई भी जैसे सब्ज़ी बनाई हो किसी भी डिब्बे में, जैसे देसी घी का है या मक्खन का है, और उन सब चीज़ों को हम खाली कर लेते हैं। तो यहाँ देख सकते हैं हमारे बर्तन कितने सारे हो गए। अच्छा बर्तन, सफाई, कपड़े, सुबह से कितने काम होते हैं ना, गिनती में तो काउंटिंग में है ही नहीं और रोज़ाना। और हम औरतों का क्या है, देखो बोर हो भी जाएँगे तब भी करना ही करना है, कोई ऑप्शन नहीं है ना हम लोगों के पास। तो अब ये जो बर्तन हुए ना हमारे चाय वाय के, अच्छा मैंने चाय को ना ढक के रख दिया था। मैं पहले ये सोच रही थी ये जो थोड़े से बर्तन है ना मैं इनको साफ़ कर लेती हूँ, क्योंकि इसके बाद मैं फिर कम से कम आधा पौन घंटा के लिए तो मैं लेटूँगी, क्योंकि मैं बहुत ज़्यादा ना थक गई थी, क्योंकि जैसे पार्क जाने के बाद और सुबह जल्दी उठने के बाद नींद ढंग से प्रॉपर पूरी हो नहीं पाती। तो फिर आज तो वैसे भी मेरा मन बिल्कुल नहीं कर रहा था कि मैं पार्क जाऊँ, बट फिर वही आता है ना कि जो रूटीन बना रखा है तो मैं आज मिस नहीं करना चाहती थी। मैं गई उठी तब भी बिल्कुल मन नहीं था, और सुबह उठने में तो आप लोगों को पता ही है कितना आलस आता है, तो फिर भी उठना पड़ा, क्योंकि जो चीज़ हम ठान लेते हैं ना अपने मन में तो हमें वो करना बहुत ज़रूरी है, क्योंकि एक जो होता है ना रूटीन मेरा ख़राब ना हो, मैं इसी वजह से फिर आ, क्या कहते हैं उठ गई थी। मेरे को ये लगा नहीं अब सो गई तो फिर वो मतलब मैं पार्क नहीं जा पाती। तो उठ गई और अपने आप को फिर नहाई धोई, पूजा वगैरह करा करी और फिर पार्क चली गई। तो आके यहाँ कामों में लगी हूँ और अब ना मैं चाय लेकर थोड़ी देर लेटूँगी और लेटने लेटने में ही मेरे को आँख लग गई थी क्योंकि क्या होता है मैं क्योंकि क्या होता है ना जब मैं फ़ोन चलाती हूँ ना और फ़ोन चलाते चलाते चाय पीते हुए जब मैंने फ़ोन चलाया तो मेरे को ना एक पता है कहते हैं वो थकान में इंसान होता है ना तो एक झोंका सा मतलब नींद का आता है तो बस मैं उसी में ही पाँच से दस मिनट के मतलब आँख लगी और फिर मैं सो गई क्योंकि सोते सोते भी ना माइंड में हल्का हल्का मेरे को यही लग रहा था कि अभी इतने सारे काम पड़े और मैं सो जाऊँगी तो कैसे ही होंगे। तो फिर फाइनली मैं उठी मतलब आधा घंटे का रेस्ट करके चाय पीने के बाद और फिर लगी हूँ अपने घर के दोबारा से काम में। ये दोनों टाइम की जो मतलब दोनों काम का जो शेड्यूल है ना, थोड़ा चाय पीने के बाद एक जो रेस्ट कर लेते हैं, वो काफ़ी एक कहते हैं ना एनर्जी देता है अगर जो जल्दी उठते हैं। और लेट उठती तो फिर तो मैं सोती ही नहीं, फिर तो मैं चाय पीते ही काम पे लग जाती। तो जी चलिए यहाँ पे मैं अब आ गई हूँ मम्मी वाले रूम में और सबसे पहले मैं बालकनी धो रही हूँ, क्योंकि जी आजकल इतनी धूल मिट्टी वाली आंधी चल रही है ना, मैं बता नहीं सकती। रोज़ाना ही मतलब सारी बालकनी धुलती हैं और शाम होते होते क्या एक डेढ़ घंटे में ही इतनी मिट्टी आ जाती है, इतनी मिट्टी आ जाती है, मैं बता नहीं सकती। और बहुत ही ना गंदा लगता है ये मिट्टी वाला जो ये जो चल रहा है ना टाइम, बहुत गंदा लगता है, ऐसा लगता है सफाई करी ही नहीं है हम लोगों ने। मेरे को तो बिल्कुल ऐसे ही लगता है। तो यहाँ पे बस मैंने वाइपर से ऐसे जब मैं खींच देती हूँ ना थोड़ा गीला गीला लगा के, तो एक एक बार को बिल्कुल क्लीन सा हो जाता है फर्श, बिल्कुल धूल मिट्टी कुछ नहीं दिखेगी। तो चलिए अब मैं आई हूँ नेक्स्ट बच्चों के रूम में। अच्छा एक एक रूम करके क्लीनिंग करती हूँ ना तो थोड़ा सा तसल्ली रहती है। अगर एकदम ही पूरे में जैसे झाड़ू लगा ली फिर पोछा लगा, बड़ा भारी सा लगता है। तो आज मैंने माइंड में सोचा था कि मैं एक एक रूम को कल क्लीन करती चलूँगी। और कुछ ऐसी हालत हो रही थी घर की जब बच्चे स्कूल गए हैं और पूरा ना कहते हैं मैसीपन, सब चीज़ें फैली, कहीं बुक्स पड़ी हैं, कहीं कुछ पड़े हैं और बच्चों की आदतें इतनी गंदी हो गई हैं, ये कुछ भी सामान अपना उठाकर नहीं रखते। तो अब कितना समझा लिया, कितना बोल लिया, अब कितना ही मारे, क्योंकि बड़े बच्चे हैं, ज़्यादा मारपीट भी नहीं कर सकते उनके साथ, है ना। तो वही है कि हमें ही करना है, सब कुछ करना है, जो भी कुछ करना है हम हाउस वाइफ को। और यहाँ पे मैं सबसे पहले बेडशीट को झाड़ूँगी, क्योंकि बेडशीट एक बार को बन जाएगी ना तो एक तसल्ली सी हो जाएगी कि बस अब मेरे को झाड़ू और पोछा निपटाना है। एक बेडशीट लगने से ही ना घर की लुक चेंज हो जाती है। जब जैसे सुबह मॉर्निंग में जैसे घर फैला हुआ है और जैसे बेडशीट वगैरह बिछ जाती है, सब सामान अपनी अपनी जगह रख जाता है, जैसे ड्रेसिंग पे पूरा कहते हैं ना एकदम सुबह के टाइम कहीं तेल है, कहीं शैम्पू है, ऐसा कुछ मेरे घर का, मेरे घर की कंडीशन तो ऐसी होती है मॉर्निंग में। औरों के घर का पता नहीं, सब बच्चे समझदार भी होते हैं, ऐसा नहीं है कि अपनी चीज़ों को ढंग से रख कर जाते हैं। और यहाँ पे बिल्कुल मैंने अब बेड वगैरह ठीक कर दिया है और जब ठीक हो गया था तो बहुत अच्छा लग रहा था। और कल तो इस रूम की सफाई हुई थी और अब ढंग से जो अच्छी वाली होती है वो हो गई थी। अब मैं इस कमरे में बस आज ज़्यादा मतलब।
ढंग से नहीं करनी मतलब नॉर्मल झाड़ू पोछा करना है, बस जल्दी से झाड़ू लगा लूँगी और फिर बाद में पोछा लगाऊँगी। और अभी ना इस तरह रूम का मेरे को पैनल वगैरह भी साफ़ करना है, क्योंकि मॉर्निंग में देख लो काम बहुत सारे होते हैं कि क्या काम हम छोड़ सकते हैं, कोई भी काम नहीं छोड़ सकते, ना हम सफ़ाई का छोड़ सकते, ना हम कपड़ों का छोड़ सकते, ना नाश्ता बनाना छोड़ सकते, ना दोपहर के लिए लंच रेडी करना है, वो भी नहीं हम छोड़ सकते। तो देखो सुबह के टाइम के काम सबसे ज़्यादा हैं हम हाउस वाइफ के लिए। इवनिंग में काम हमारे कम हो जाते हैं क्योंकि इवनिंग में सिर्फ़ रात के खाने का होता है, बट उसके अपोजिट मॉर्निंग में बहुत ज़्यादा होता है। तो यहाँ पे अब मैं सबसे पहले डस्टिंग ही कर रही हूँ हर एक रूम की। अच्छा जब मैं क्लीनिंग करती हूँ ना तो मैं डस्टिंग भी साथ के साथ ही निपटाती चलती हूँ, क्योंकि मेरे को ये रहता है कि जब भी मैं मतलब झाड़ू वगैरह लगाऊँ उसके बाद मेरे को फिर पोछा लगाना रह जाए। तो अब ये जो हॉल वाला पैनल है इस पर भी क्लीनिंग कर दूँगी, थोड़ी बहुत डस्ट देखो इस पर भी आ रही है, क्योंकि ये वाला जो हमारा मेन डोर है ना ये बंद रहता ही नहीं और ना रह सकता, क्योंकि पचास बार मेरे को अंदर जाना होता है, बाहर जाना होता है। तो इसी वजह से ये इधर हमारे हॉल में बहुत ज़्यादा धूल आती है। <clears throat> तो बस अब जल्दी से मैं पैनल को पूरा अच्छे से साफ़ कर दूँगी। अच्छा क्या होता है ना, यहाँ पे ये बच्चे ना फिंगर हाथ लगा देते हैं ना, तो सारे बच्चों के फिंगर के निशान इस पे लग जाते हैं। बच्चे क्या, हस्बैंड जी की भी उनकी आदत रहती है, यहाँ वो फ़ोन चार्ज करते हैं, तो जैसे हाथ वगैरह लग जाता है ना, तो ये वाइट सनमाइका है तो इस पर बहुत ज़्यादा मिट्टी मिट्टी सी दिखने लग जाती है, या चिकनाई चिकनाई सी जैसे होता है ना सनमाइका पे फिंगर के निशान जो होते हैं वो दिखने लग जाते हैं। तो बस यहाँ पे ये मेरा पैनल भी साफ़ हो गया है बिल्कुल। और जब इस तरह से सफाई कर लेती हूँ ना तो बड़ा अच्छा सा लगता है कि अब ऐसा लगता है कि हाँ फाइनली इतनी मेहनत के बाद मेरा घर आखिरकार चमक ही गया। और ये छोटे छोटे से काम जो हैं देखो कितने फैल जाते हैं सुबह के टाइम। अब ये भी हो गया पैनल भी, और अब आई हूँ अपने बेडरूम में। अब बेडरूम में भी मैंने सुबह ही बेडशीट वगैरह बिछा दी थी, तो बस अब झाड़ू लगानी है, क्योंकि बेडशीट और डस्टिंग तो इस रूम की भी हो ही गई थी। तो ऐसे करके देखो तीनों चारों रूम में मेरी सफाई हो रही है, और रोज़ाना ही इतनी होती है, ये नहीं मैं कि मतलब एक दिन छोड़ दूँ और एक दिन ना करूँ। तो कोशिश यही रहती है कि रोज़ के ही सारे रूम की क्लीनिंग करती चलूँ, क्योंकि मेरे को ना ये लगता है कि अगर एक दिन किसी भी रूम की नहीं हुई तो वो रूम गंदा है, या अपने आप को आ, मुझे खुद को अच्छा नहीं लगता कि भाई ऐसे लगता है कि चलो जल्दी से दो मिनट ही तो लगेंगे, जल्दी से झाड़ू लगा लेती हूँ और पोछा लगा लेती हूँ। हालाँकि इसमें कुछ गंद नहीं निकला था मेरे वाले रूम में, क्योंकि मैं रात को सोने ही जाती हूँ इस रूम में। अब आ गई हूँ मैं फाइनली किचन में, और किचन में जो बर्तन वगैरह मांजे थे ना वो तो मैंने लगा दिए थे, और इधर दूध भी आ गया था, दूध दूध को भी मैंने बॉईल करने रख दिया था। और अभी किचन का काउंटर टॉप वगैरह क्लीन करना था, क्योंकि वो अभी रह रहा था। और जब मैं रूम वगैरह में लग गई थी तो फिर वो मतलब कि रह गया था। अच्छा आज ना दोपहर का खाने का कुछ ऐसा है नहीं क्योंकि कार्तिक गया है पिकनिक पे, हस्बैंड जी को भी कहीं जाना है तो फिर डुग्गू और मैं ही रह जाएँगे। और वही मैं सोच रही हूँ मैं दोपहर के खाने में क्या बनाऊँ, क्योंकि ना कुछ समझ नहीं आता दोपहर के खाने का। और जब दो ही जने रह जाते हैं तो फिर ऐसे ही लगता है किसके लिए बनाओ, छोड़ना, कुछ बाहर से ऑर्डर कर लेंगे या मैगी वगैरह कुछ बना लूँगी। क्योंकि घर के काम करते करते मैं इतना थक गई थी, फिर मन ही नहीं कर रहा था कि मैं कुछ बनाऊँ। तो आज खाने का भी कुछ समझ नहीं आया था, मैंने सोचा चलो देखेंगे जब डुग्गू आएगा तब हम माँ बेटे ही रह गए हैं दोपहर में, तो कुछ भी मैगी वगैरह वगैरह बना के खा लेंगे। और मैगी वैसे भी बच्चों को भी बहुत पसंद है और मेरे को भी। तो चलिए यहाँ दोपहर के खाने की भी मैंने माइंड में सेटिंग सोच ली है। अच्छा सारी चीज़ें सोचनी पड़ती हैं कि बच्चे दोपहर में आएँगे तो क्या खाएँगे या हस्बैंड जी आएँगे क्या खाएँगे। हम औरतों की लाइफ में टेंशन के अलावा कुछ भी नहीं है। घर की टेंशन, बच्चों की टेंशन, हस्बैंड की टेंशन, बस टेंशन ही टेंशन है। तो यहाँ पे किचन को भी मैं पूरा काउंटर टॉप अच्छे से क्लीन कर दूँगी और जब इस तरह से ये क्लीन हो जाएगा तो फाइनली मेरा पूरे घर का जो एक वो जो काम है ना वो पूरा ख़त्म होगा। और कपड़े वगैरह तो मैंने मॉर्निंग में धो ही लिए थे सारे। चाय पीकर जब मैं सोई थी और उसके बाद उठी थी तो सबसे पहले मैंने मशीन ही लगाई थी। और ये आप देख सकते हैं पूरा जो ये कैबिनेट्स वगैरह है ना, इनको भी मैं पूरे बाहर से साफ़ कर दूँगी। और किचन में क्या होता है कि <laughs> काम चाहे थोड़ा सा ही हुआ हो, है, और गंदी इतनी जल्दी हो जाती है कि ऐसा लगता है कि है कितनी मतलब कब से सफाइयाँ नहीं हुई हैं इसमें। तो रोज़ाना के ये छोटे मोटे से काम हैं जो करने ही करने हैं, चाहे कुछ भी हो जाए, धरती इधर से उधर हो जाए, हम औरतों के काम बिल्कुल कम नहीं होते। और बस अब जल्दी से यहाँ पे पूरा ये जो सिंक एरिया है इसको भी मैंने ना बर्तन साफ़ करे थे तो वो भी साफ़ कर लिया था। और ये सारी जो ये गैस के ऊपर की ये कैबिनेट और ये प्लाई सनमाइका लग रही है ना, इसको भी मैं बिल्कुल साफ़ कर लूँगी क्योंकि चिमनी वगैरह पे धूल धूल भी आ रही है एक तो, और जब सब्जी वगैरह छोंकते हैं तो उसकी भी चिकनाई ऊपर जाती है। और जी अब मैंने, मैं करती हूँ यहाँ पे इस वीडियो का एंड। I hope आप लोगों को मेरा ये वीडियो अच्छा लगे तो जाते जाते चैनल को सब्सक्राइब कर लेना, वीडियो को लाइक कमेंट शेयर करना ना भूलिएगा। तो जी कल फिर।